हेलो एवरीवन, गुड इवनिंग। स्वागत है आप सभी का online study zone में। आज हम बात करने वाले हैं लूसेंट बुक का डेली मॉक टेस्ट सीरीज में सेट नंबर 55। साथ ही साथ हम होमवर्क भी देखेंगे, कल का होमवर्क आपका क्या रहने वाला है। तो इस वीडियो को एंड तक देखिए, 50 क्वेश्चंस में कितना आप स्कोरिंग कर पाते हैं जल्दी से कमेंट्स करके बताइएगा। शुरू करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले बात कर लेते हैं कि कल का होमवर्क आपका क्या रहने वाला है। तो कल का होमवर्क में हम दे रहे हैं हिस्ट्री में आपको सल्तनत काल पढ़ना है, ठीक है, सल्तनत काल। ज्योग्राफी की बात करें तो ज्योग्राफी में दो टॉपिक्स हैं। यहाँ पे महाद्वीप चल रहा था तो महाद्वीप में उत्तरी और दक्षिणी अमेरिका को पढ़िएगा, ठीक है। पॉलिटी में बात करें तो पॉलिटी में नीति आयोग, राष्ट्रीय विकास परिषद, ये दो टॉपिक्स को कवर करना है। और फिजिक्स की बात करें तो फिजिक्स में हम पढ़ेंगे तरंग और साथ ही साथ ध्वनि तरंग, ये दो टॉपिक्स बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको कवर कर लीजिएगा। करंट अफेयर्स की बात करें तो इसमें हम देखेंगे अक्टूबर 2020 के जो भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स, आप इसको एक बार पढ़ चुके हैं तो सिर्फ और सिर्फ रिवीजन करना है, ठीक है। तो ये रहने वाला आपका होमवर्क। तो चलिए अब आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स फटाफट क्वेश्चंस का राइट आंसर कमेंट्स करते चलेगा। फर्स्ट क्वेश्चन है कि पुहर कावेरी पट्टनम की स्थापना किसने की थी? पुहर कावेरी पट्टनम की स्थापना किसने की थी? कारिकाल ने की थी। राइट आंसर होगा option A. Question number second है कि निम्नलिखित प्राचीन भारतीय अभिलेखों में से कौन सा एक खदान को देश में संकट काल में उपयोग हेतु सुरक्षित रखने के बारे में प्राचीनतम शाही आदेश है? देखिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राइट आंसर यहाँ पे होगा सोहगौरा ताम्रपत्र, ठीक है। और ये जो कि कह सकते हैं गोरखपुर से खोजा गया, पाया गया था। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड कह रहा है कि प्राचीन भारत में निम्नलिखित में से कौन सी एक लिपि दाईं से बाईं ओर लिखी जाती थी? दाईं से बाईं ओर लिखी जाती थी और वो लिपि कौन सा है? खरोष्टी, ठीक है, खरोष्टी को टिक करेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर, स्वप्नवासवार्ता के लेखक कौन है? ये क्वेश्चन भी बहुत बार एग्जाम्स में रिपीट हुआ है। स्वप्नवासवार्ता के लेखक कौन है? तो सही आंसर होगा ऑप्शन बी, भास। देखिए फ्रेंड्स, आपको मैं रेगुलर आपको करना ये है कि सिंपल सा यहाँ पे 50 क्वेश्चन दिया जाता है, बस आप रिवीजन कर लो यार। कोई भी चाहे एग्जाम्स के प्रिपरेशन कर रहे हो, आप रेगुलर हमारे साथ प्रैक्टिस करते रहोगे, काफ़ी अच्छी अच्छी क्वेश्चन मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। बस होमवर्क को कंप्लीट करते रहिए और यहाँ पे प्रैक्टिस करते रहिए, बहुत ज़्यादा आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। क्वेश्चन नंबर फाइव है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। फर्स्ट और सेकंड पॉइंट्स को पढ़िए और बताइए कि कौन सा कथन सही है। तो चलिए हम एक एक करके देखते हैं। फर्स्ट पॉइंट कह रहा है कि मेगुती मंदिर का निर्माण पुलकेशिन द्वितीय ने कराया था, बिल्कुल सही है। सेकंड पॉइंट है कि महाकूट स्तंभ लेख से प्रमाणित होता है कि पुलकेशिन द्वितीय ने अग्निष्टोम यज्ञ संपन्न कराया था। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा, अगर पूछ ले कि अग्निष्टोम यज्ञ किससे संबंधित है तो पुलकेशिन द्वितीय से संबंधित है, और इसका प्रमाणित कहाँ से मिलता है तो महाकूट स्तंभ लेख से प्रमाणित होता है। यानी कि दोनों के दोनों कथन सही है, इसलिए ऑप्शन सी को टिक करेंगे, ठीक है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट वन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा मिलान सही नहीं है। तो बताइए कि निम्नलिखित में से कौन सा मिलान सही नहीं है।
तो चलिए हम यहाँ पे करते हैं बात, सही आंसर क्या होगा। देखिए अगर हम यहाँ पे देखें कि आ, सही नहीं हमें देखना है तो देख लेते हैं कि करके। महाबलीपुरम का एकास्मिक मंदिर नरसिंहवर्मन प्रथम बिल्कुल सही है, कांची का कैलाश मंदिर नरसिंहवर्मन द्वितीय बिल्कुल सही, और काशी के मुक्तेश्वर मंदिर नंदीवर्धन ये भी बिल्कुल सही है, नंदीवर्मन, ठीक है। लेकिन अगर फ्रेंड्स हम बात करें पेरुमल मंदिर, ठीक है, वैकुंठ का पेरुमल मंदिर जो है निर्माण कराया गया था नंदीवर्मन के द्वारा ही कराया गया था, इसलिए हम यहाँ पे ऑप्शन डी को गलत करेंगे। तो ये जो चारों मंदिर यहाँ पे आप देख रहे हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अक्सर यहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो आप इनको अच्छे से चाहो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो और ध्यान में रखिएगा, ठीक है ना। चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न ये कि किस मंदिर के निर्माण से द्रविड़ स्थापत्य कला की शुरुआत हुई थी? Very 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 important question है, एकदम भी याद रखिएगा। किस मंदिर के निर्माण से द्रविड़ स्थापत्य कला की शुरुआत हुई थी? तो सही आंसर होगा ऑप्शन बी, कांची के कैलाश मंदिर, ठीक है, कांची का कैलाश मंदिर। नेक्स्ट क्वेश्चन, अरब यात्री अलमसूदी किसके समय में भारत आया था? अलमसूदी जो था वो किसके समय में भारत आया हुआ था? तो ये कह सकते हैं राष्ट्रकूट वंश के जो शासक थे इंद्र तृतीय, इनके समय में आया हुआ था। नेक्स्ट वन बनता है कि गुप्त काल में उत्तर भारतीय व्यापार निम्नलिखित में से किस पतन से संचालित होता था? किस बंदरगाह से संचालित होता था गुप्त काल में उत्तर भारतीय व्यापार? ताम्रलिप्ति से, ठीक है, ए को टिक करेंगे, ताम्रलिप्ति। नेक्स्ट वन क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस लड़ाई में नेपोलियन फ्रांस की अंतिम हार हुई? जो नेपोलियन था इसकी हार हुई, अंतिम हार हुई। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी, वाटरलू की लड़ाई में। वाटरलू का युद्ध कब हुआ था? तो ध्यान रखिएगा वाटरलू का युद्ध 1815, ये इंपॉर्टेंट होगा। Right answer will be option D. Next one है कि निम्नलिखित में से किस महाद्वीप को महाद्वीपों का महाद्वीप कहा जाता है? महाद्वीपों का महाद्वीप के नाम से किसे जानते हैं? तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन ए, एशिया महाद्वीप को जानते हैं। नेक्स्ट वन की विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? साल्टो एंजिल जलप्रपात जो कि वेनेजुएला में स्थित है, दक्षिण अमेरिका के वेनेजुएला में स्थित है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तीसरी बार राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा राष्ट्रपति ने किस आधार पर की थी? आपको पता है कि राष्ट्रीय आपात जो है वो तीन सौ बावन आर्टिकल के तहत लगता है और अब तक भारत में तीन बार राष्ट्रीय आपात लग चुका है। जो तीसरी बार लगा था वो आंतरिक अशांति के कारण 1975 में लगा था, ये चीज़ आपको याद रखना है, ठीक है, 1975 में। अगला क्वेश्चन देखिए, किस संवैधानिक संशोधन द्वारा संविधान की आठवीं अनुसूची में तीन भाषाओं यानी कि मणिपुरी, नेपाली और कोंकणी को शामिल किया गया? तो शामिल किया गया था किस संशोधन के द्वारा? इकहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा सी को टिक करेंगे। नेक्स्ट वन, संविधान के किस भाग एवं अनुच्छेद में संशोधन, संविधान में संशोधन प्रक्रिया का उल्लेख किया गया? किस भाग और संशोधन के द्वारा, सॉरी अनुच्छेद के द्वारा। तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पे भाग पूछा जा रहा है, तो एक तो भाग हम कह सकते हैं कि भाग 20 और संशो-, यहाँ पे संशोधन की प्रक्रिया जो है किस अनुच्छेद में, तो अनुच्छेद 368, यानी कि राइट आंसर ऑप्शन डी को टिक करेंगे। एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि 368 का जो संविधान में संशोधन की प्रक्रिया है वो किस देश के संविधान से ग्रहण की गई है, तो ये दक्षिण अफ्रीका के संविधान से लिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन कि संविधान संशोधन कितने प्रकार से किया जा सकता है, ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। संविधान में संशोधन कितने प्रकार से किया जा सकता है, तो कुल 3 प्रकार से संशोधन किया जा सकता है, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। देखिए हम यहाँ पे पढ़ सकते हैं कि संविधान में अनुच्छेद 368 में संशोधन की प्रक्रिया का उल्लेख किया गया। इसमें संशोधन की 3 विधियों को अपनाया गया। पहला साधारण विधि द्वारा संशोधन, दूसरा संसद के विशेष बहुमत द्वारा और तीसरा संसद के विशेष बहुमत और राज्य के विधानमंडलों की स्वीकृति से संशोधन, यानी कुल 3 प्रकार के संशोधन किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान संशोधन हेतु विधेयक सर्वप्रथम कहाँ प्रस्तुत किया जा सकता है? संविधान संशोधन हेतु विधेयक सर्वप्रथम कहाँ प्रस्तुत किया जा सकता है? तो संसद के किसी एक सदन में, चाहे लोकसभा हो या फिर राज्यसभा हो, कहीं भी प्रस्तुत किया जा सकता है। संविधान के अधिकांश अनुच्छेदों को संशोधित करने के लिए कौन सी प्रक्रिया अपनाई जाती है? अधिकांश अनुच्छेदों को संशोधित करने के लिए कौन सी प्रक्रिया अपनाई जाती है? Right answer will be option A, साधारण बहुमत। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छी लगे, क्वेश्चंस अच्छे लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट वन, निम्नलिखित में से कौन एक संवैधानिक भारतीय संविधान का एक अंग नहीं है? ठीक है, संविधान का अंग नहीं है। तो देखिए संविधान का अंग नहीं कह सकने का मतलब ये हुआ कि गैर संवैधानिक, यानी कि संविधान में उसका उल्लेख नहीं है। तो योजना आयोग या फिर कह सकते हैं इसके स्थान पर जो नया नाम आया है नीति आयोग, इसके बारे में संविधान में कोई उल्लेख नहीं है, इसलिए कह सकते हैं कि संविधान का अंग नहीं है। ऑप्शन हम डी को टिक करेंगे। एक छोटा सा क्वेश्चन मैं पूछता हूँ, जल्दी से कमेंट्स करके बताएगा, योजना आयोग का गठन कब किया गया था? डेट के साथ आपको बताना है, ठीक है। योजना आयोग का गठन कब किया गया था? चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये कह रहा है कि योजना आयोग के स्थान पर जो नीति आयोग आया था इसकी स्थापना किस वर्ष की गई? तो आपको पता है कि 1 जनवरी 2015 को योजना आयोग के स्थान पर नीति आयोग आया था, यानी कि सही आंसर ऑप्शन ए। श्यानता केवल गुण होता है, श्यानता को इंग्लिश में विस्कोसिटी कहते हैं। और आपको पता है कि जो श्यानता होता है, एक्चुअली मैं आपको समझाता हूँ होता क्या। देखिए अगर हम बात करें द्रव या फिर गैस, उनके दो परतों के बीच जो लगने वाला बल होता है उसी को हम लोग श्यानता कहते हैं, ठीक है। मैं एक छोटा सा एग्जांपल समझाता हूँ। अगर मान के चलिए कि मैं एक जग से अगर मैं पानी गिराता हूँ, ठीक है, अगर मैं पानी को अगर गिराऊंगा तो ये पानी क्या होता है, कुछ दूरी पर जा कर के रुक जाता है। क्यों रुक जाता है? क्योंकि कहीं ना कहीं इन पानी के बीच में भी लेयर होता है और इन दो लेयरों के मध्य क्या होता है कि फ्रिक्शन यानी कि घर्षण लगता है, और वो जो घर्षण होता है उसी को हम लोग क्या कहते हैं, श्यानता कहते हैं, विस्कोसिटी कहते हैं। तो ये जो होता है, जो श्यानता केवल गुण हो सकता है किसका, द्रव का और गैस का, ठोस में ये चीज़ें नहीं होती, यानी कि राइट आंसर हम यहाँ पे ऑप्शन डी को टिक करेंगे, ठीक है, द्रव और गैस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है कि एक तरल, एक आदर्श तरल का श्यानता कितनी होती है? एक आदर्श तरल की श्यानता जो होती है वो कितनी होती है? तो आदर्श तरल की श्यानता जो होगा वो शून्य होगा, यानी कि ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे, शून्य होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? अच्छे से पॉइंट्स को पढ़िए और बताइए कि कौन सा कथन जो कि असत्य है। पहला पॉइंट से कह रहा है कि सीमांत वेग के अंतर्गत वस्तु का भार श्यान बल और उत्प्लावन बल के योग के बराबर होता है, बिल्कुल सही है। सेकंड पॉइंट है कि सीमांत वेग वस्तु की त्रिज्या के वर्ग के अनुक्रमानुपाती होती है, ये भी बिल्कुल सही है। अगर आपने अपना होमवर्क कंप्लीट किया होगा तो डेफिनेटली इन दो पॉइंट्स को आपने पढ़ा होगा, ठीक है। और थर्ड पॉइंट कह रहा है कि श्यानता के एसआई मात्रक जो होता है वो डेका पॉइस होता है, और ये बिल्कुल सही है। तो तीनों के तीनों चीज़ें यहाँ पे सही होने की वजह से इनमें से कोई नहीं, क्वेश्चन पे पूछा गया था कौन सा असत्य है, तो कोई भी असत्य नहीं, इसलिए इनमें से कोई नहीं, राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न ये कि नली में द्रव के प्रवाह की दर ज्ञात की जाती है, बताइए कि किस उपकरण से ज्ञात की जा सकती है। नली में द्रव के प्रवाह की दो दर होती है, उनको हम किस नाम, किस उपकरण से नापते हैं? तो वेंचुरीमीटर, यानी कि वेंचुरीमीटर ऑप्शन सी करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन कि एक लिफ्ट में किसी व्यक्ति का प्रत्यक्ष भार कम होता है जब लिफ्ट जा रही हो, ध्यान दीजिएगा उसका प्रत्यक्ष भार कम उसे महसूस होगा कम जब लिफ्ट जा रही हो, तो त्वरण के साथ जब नीचे जा रहा होगा तो उस वक्त व्यक्ति का भार जो होगा वो कम महसूस होगा, यानी कि सही आंसर होगा ऑप्शन बी, ठीक है। अगला प्रश्न, लोलक का आवर्तकाल यानी कि टाइम पीरियड जो वो किस पर निर्भर करता है? और मैंने आपको दो से तीन दिन पहले ही बताया था इस टाइप का, इस क्वेश्चंस के बारे में मैंने आपको बताया था कि टी इक्वल टू क्या होता है, two pi under root L upon में जी, ये मैंने आपको बताया था, ये फॉर्मूला बताया था कि याद रखिएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो टाइम पीरियड होता है, आवर्तकाल जो होता है, वो सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे कह सकते हैं कि उसके लंबाई पर निर्भर करता है, यानी कि लंबाई के ऊपर निर्भर करता है। ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन नेक्स्ट वन ये है कि उस विज्ञान को जो अनुवांशिकता के नियमों द्वारा मानव जाति के उन्नति का अध्ययन करता है क्या कहते हैं? उसको हम लोग कहते हैं, ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट है सी, यूजेनिक्स के नाम से जाना जाता है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कीटों से संबंधित जीव विज्ञान की शाखा कहलाती है। कीटों से संबंधित जीव विज्ञान की शाखा क्या कहलाती है? तो इसको हम लोग एंटोमोलॉजी के नाम से जानते हैं। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है एंटोमोलॉजी। नेक्स्ट वन की किस प्रकार के ऊतक शरीर के सुरक्षा कवच का कार्य करते हैं? किस प्रकार के ऊतक शरीर में सुरक्षा कवच का कार्य करते हैं? और वो ऊतक होते हैं इपिथेलियमय ऊतक। A will be correct answer. Next one कि बिना ऑक्सीजन के विश्व के सर्वोच्च पर्वत शिखर माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाला प्रथम भारतीय पर्वतारोही होने का गौरव किसे प्राप्त है?
तो ध्यान दीजिएगा, बिना ऑक्सीजन के फू दोरजी, ठीक है, फू दोरजी यानी कि राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। और इन्होंने 1984 में ये कारनामा करके दिखाया था बिना ऑक्सीजन के। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि प्रथम बार किस वर्ष 29 अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया गया था? और आपको पता है कि प्रत्येक वर्ष 29 अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस मेजर ध्यानचंद के जयंती के रूप में मनाया जाता है। और मेजर ध्यानचंद जो थे हॉकी के काफ़ी फेमस प्लेयर थे, उनको हॉकी के जादूगर के रूप में जाना जाता है। और ये 29 अगस्त को फर्स्ट टाइम मनाया गया था 1995 में, यानी कि सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि क्यू किस खेल से संबंधित है? क्यू किस खेल से संबंधित है? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा बिलियर्ड्स। अब ये क्यू क्या होता है तो मैं आपको समझाता हूँ। देखिए आपने देखा होगा कि जो एक बोर्ड होता है इस पर कई सारे छोटे छोटे बॉल्स होते हैं और उसमें एक स्टिक से मारा जाता है, ठीक है, स्टिक, और यही स्टिक जो होता है उसको क्यू के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो आपने डेफिनेटली इसको देखा होगा, बिलियर्ड्स बिल्कुल करेक्ट आंसर है। पंकज आडवाणी आपने नाम सुना होगा, वही खेलते हैं। अगला क्वेश्चन है कि उड़ान एक गैस आधारित शक्ति परियोजना है किस राज्य की? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा यहाँ पे उड़ान जो एक गैस आधारित शक्ति परियोजना है महाराष्ट्र में, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है महाराष्ट्र। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित प्रत्यक्ष करों में से किस कर से सरकार को अधिकतम राजस्व की प्राप्ति होती है? सरकार को अधिकतम राजस्व की प्राप्ति होती है और वो कर है निगम कर। A will be correct answer, निगम कर। आर एन मल्होत्रा समिति ने किस क्षेत्र में संबंधित सुधारों के लिए रिपोर्ट प्रस्तुत की थी? आर एन मल्होत्रा समिति। तो समिति से रिलेटेड भी मैंने अलग से एक वीडियो बना रखा है, अगर आपने नहीं देखा तो उस चैनल पर सर्च कर लीजिएगा, आपको मिल जाएगा। तो ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स, आर एन मल्होत्रा समिति का संबंध था किस क्षेत्र से? तो बीमा क्षेत्र में सुधार से संबंधित था। ऑप्शन सी का यहाँ पे करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट वन है कि बार्क का फुल फॉर्म क्या है? बार्क का पूर्ण रूप बताइए। तो बार्क का पूर्ण रूप अगर हम यहाँ पे ध्यान से देखें तो क्या होता है? भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर, यानी कि राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, ठीक है। और इसका मुख्यालय कहाँ पे, जल्दी से कमेंट्स करके आप बताइएगा। नेक्स्ट वन, अंतर्राष्ट्रीय टाइगर दिवस कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस जो प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? सही आंसर होगा 29 जुलाई को मनाया जाता है, ठीक है, 29 जुलाई को मनाया जाता है। नेक्स्ट वन की बुद्ध चरित्र निम्नलिखित में से किसकी कृति है? बुद्ध चरित्र निम्नलिखित में से किसकी कृति है? तो बुद्ध चरित्र अश्वघोष, करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी, अश्वघोष की कृति है। मैगिनॉट रेखा किन दो देशों के मध्य स्थित है? मैगिनॉट रेखा, मैगिनॉट रेखा का संबंध हम कह सकते हैं किससे? तो जर्मनी और फ्रांस। राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है, जर्मनी और फ्रांस के मध्य स्थित है। जर्मनी और पोलैंड के बीच कौन सा है? हिंडनबर्ग रेखा, ये आप याद रखिएगा। नेक्स्ट वन बनता है कि जनगणना 2011 के अनुसार भारत में लिंगानुपात क्या है? भारत की लिंगानुपात क्या है?
तो 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के लिंगानुपात प्रति 1000 पुरुषों पर 943 महिलाएं, यानी कि right answer will be option A. ठीक है, अब बात करते हैं करंट अफेयर्स की। फर्स्ट क्वेश्चन से कि उन्नीस सौ उनासी के बाद एशियाई फुटबॉल संघ ने भारत को किस वर्ष में महिला एशिया कप के मेज़बानी के अधिकार से सम्मानित किया? यानी कि अब जो नेक्स्ट होने वाला है, बताइए कि महिला एशिया कप की मेज़बानी भारत को सौंपी गई है उन्नीस सौ उनासी के बाद, अब वो कब होगा? तो ये होना है 2022 में। ठीक है, 2022 में होना है। चलिए अगला प्रश्न, जून 2020 में हॉकी इंडिया द्वारा राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के लिए निम्नलिखित में से किसे नामित किया गया? हॉकी इंडिया द्वारा। तो हॉकी इंडिया द्वारा राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार जो है वो कैप्टन जो है हॉकी टीम की कैप्टन, महिला हॉकी टीम की रानी रामपाल, ऑप्शन बी को क्लिक करेंगे। नेक्स्ट वन, किस राज्य में जवाहर के आदिवासी क्षेत्र में मिनी महाबलेश्वर कहे जाने वाले टैग अर्जित किया है? किस राज्य में जवाहर के आदिवासी क्षेत्र ने मिनी महाबलेश्वर कहे जाने वाले को टैग अर्जित किया गया? राइट आंसर होगा ऑप्शन डी महाराष्ट्र। ठीक है, महाराष्ट्र। अगला प्रश्न ये बनता है कि टाइगर रिजर्व में भारत का पहला hot air balloon wild life safari विश्व प्रसिद्ध बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व में लॉन्च किया गया, यह किस राज्य में स्थित है? यानी बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व जो वो किस राज्य में स्थित है? बताइए कि बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व जो किस राज्य में स्थित है? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा मध्य प्रदेश। ठीक है, मध्य प्रदेश। और एक चीज़ मैं आपको और बता दूं फ्रेंड्स कि हाल ही में मध्य प्रदेश का पन्ना टाइगर रिजर्व जो है वो यूनेस्को में शामिल किया गया, यानी कि जैवमंडल में शामिल किया गया, और भारत के तरफ से टोटल 12 शामिल हो गए, पन्ना को जोड़ा गया तो। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट होगा, याद रखिएगा। अगला प्रश्न ये कि उड़ीसा के सीएम नवीन पटनायक ने किस शहर में एक नए विश्व स्तरीय हॉकी स्टेडियम के निर्माण की घोषणा की है? नए विश्व स्तरीय हॉकी स्टेडियम के निर्माण की घोषणा की गई है राउरकेला में, ऑप्शन बी करेक्ट है, राउरकेला। अगला क्वेश्चन कि हाल ही में केंद्र सरकार की भागीदारी गारंटी प्रणाली के तहत किस केंद्र शासित प्रदेश को जैविक कृषि क्षेत्र घोषित किया गया? पूरी तरह से जैविक कृषि क्षेत्र घोषित किया गया और वो केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? तो सबसे पहला भारत का राज्य जो था वो सिक्किम था, पूरी तरह से जैविक कृषि घोषित किया गया था, लेकिन अब केंद्र शासित प्रदेश के रूप में लक्षद्वीप भी घोषित किया गया। तो आने वाले एग्जाम्स के लिए ये भी इंपॉर्टेंट होगा। नेक्स्ट प्रश्न ये कि हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा मालदीव को भारत में निर्मित कौन सा तटरक्षक जहाज उपहार स्वरूप दिया गया? उपहार स्वरूप दिया गया और वो जहाज कौन सा है? तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी, यानी कि कामयाब। ठीक है, कामयाब, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। नेक्स्ट वन की हाल ही में ड्रग कंट्रोल ऑपरेशन पर भारत और किस देश के बीच द्विपक्षीय बैठक आयोजित की गई है?
तो ध्यान दीजिएगा, ड्रग कंट्रोल ऑपरेशन पर भारत और म्यांमार के बीच ही समझौता हुआ था। ऑप्शन सी करेक्ट है। अगला प्रश्न, हाल ही में ग्लोबल ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स 2020 की ताज़ा रैंकिंग में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? ग्लोबल ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, तो भारत को इसमें 131वां स्थान प्राप्त हुआ है। सी को टिक करेंगे। और इस वीडियो का आखिरी प्रश्न है कि 2020 का बुकर पुरस्कार इनमें से किसे प्रदान किया गया? One of the most important questions हो जाता है, याद रखिएगा कि 2020 का बुकर पुरस्कार किसे दिया गया था? तो सही आंसर यहाँ पे होगा डगलस स्टुअर्ट, ठीक है। इनकी जो उपन्यास थी सगी बहन के लिए दिया गया था। Right answer will be option A. तो यहाँ पर हम लोगों ने 50 क्वेश्चंस को कवर किया। आई होप कि फ्रेंड्स आप लोगों को वीडियो ज़रूर अच्छी लगी होगी, और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अधिक से अधिक अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और वीडियो कैसी लगी नीचे कमेंट्स करके जरूर बताएगा। क्यूज का क्वेश्चन ये रहा, कमेंट्स करके राइट आंसर दे दीजिए कि निम्न में से कौन सा दर्रा अरुणाचल प्रदेश को तिब्बत के साथ जोड़ता है, क्या होगा सही आंसर। तो फ्रेंड्स हम मिलते हैं किसी और वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.